आज मैं englishshorthand में क्लास छब्बीस में कंपाउंड कॉन्सोनेंट के बारे में बता रहे हैं। जैसे क्वा, के में एल का हुक के बड़ा कर दो। जैसे ग्वा, जी में एल का हुक के बड़ा कर दो। जैसे क्वालिटी, क्वालिटी, क्वालिटी। जैसे ग्वाभा, ग्वा भा, ग्वा भ। जैसे ग्वाटेमाला, ग्वा टे मा ला, ग्वा टे मा ला। जैसे क्विक, क्विक। डब्ल्यू एल इतना इस तरह से बनाना। जैसे वेल, एल में डब्ल्यू का हुक लगा दिया वा का। जैसे well known, well known, well known. जैसे वाल्मीकि, वॉल मी की, आल मी की। डब्ल्यू एच एल, डब्ल्यू में जो वा का हुक लगाते हो एल में, तो एल में बड़ा हुक लगा देने से डब्ल्यू एच एल बन एल बन जाएगा। जैसे वाइल, वाइल हो गया। जैसे भेल, भेल हो गया। जैसे मीन वाइल, मीन वाइल हो गया। Once again mean while. रर, आर को डाउनवर्ड दे दें मोटा में, याद रखना मोटा में, ठीक है। डाउनवर्ड are मोटा में तो रर का आवाज़ व्यक्त करेगा। जैसे स्कोरर, स्कोरर, मोटा कर देना पेंसिल से, एक बार में हो जाएगा मोटा। टेरर, टेरर, एक बार में पेंसिल पेंसिल से हो जाएगा मोटा। लर, डाउनवर्ड एल, इसको भी डाउनवर्ड कर देना, ये लर का आवाज़ व्यक्त करेगा, रगड़ना नहीं है, एक बार में मोटा हो जाएगा पेंसिल से। कूलर, कूलर। जैसे टेलर, टेलर, मोटा कर दीजिएगा, याद रहे। जैसे roller, roller. W H, W जो लिखते हैं उसमें हुक को बड़ा कर देंगे तो डब्ल्यू एच बन जाएगा। जैसे भेयर, जैसे whisky. M P M B, M को मोटा कर दीजिए, एम को मोटा कर दें। एम को मोटा करने से एम पी एम बी का आवाज़ निकलेगा। जैसे चंपा, च म प, यानी इसको मोटा कर दीजिए पेंसिल से, एक बार में मोटा हो जाएगा। जैसे थंब, जैसे कैंप।
मोटा कर देना होगा, पतला नहीं। एम और पी और बी के बीच में अगर वॉवेल हो तो मोटा एम नहीं देना, यानी एम पी नहीं देना। तो पुराना वाला जैसे मैप, जैसे मॉप। एम पी और एम बी के बगल में आर और एल का हुक हो तब भी मोटा एम नहीं देना, जैसे अम्बरेला, अम्बरेला, जैसे एम्प्लाई, एम्प्लाई। मगर अगर आप हुक नहीं देना चाहोगे, जैसे इम्प्रेस लिख रहे हैं तो हम हुक नहीं देना चाह रहे हैं, देखिए मोटा एम एक बार एक बार में मोटा हो जाएगा, तो इम्प्रेस, एम्बरास, यानी मोटा एक बार में हो जाएगा पेंसिल से, एम्बरास, एम्बरास।